हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं? My name is Service Singh, welcome to you my class. जो स्टूडेंट्स हमारा क्लास लेते हैं तो आइए सबसे पहले वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन का भी बटन दबा दें, जिससे हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास तक पहुंचता रहे। तो आइए अब टॉपिक की बात करते हैं। आज का टॉपिक क्या है? PRINCIPLE OF INHERITANCE OF VARIATIONS, वंशागति और विविधता के सिद्धांत, या कह सकते हैं MENDEL के नियम। तो ये जो सिलेबस दिया जा रहा है आपके लिए, वो सारा सिलेबस एनसीईआरटी के ऊपर डिपेंड है। पूरा सिलेबस एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग ही दिया जाता है आप लोगों के लिए। तो नीट लेवल का है ये। ये क्वेश्चन हाई स्कूल से स्टार्ट हो जाता है, इंटर में, नीट में और बीएससी तक आता है। तो ध्यान दीजिए इस टॉपिक में क्या है। PRINCIPLE OF INHERITANCE AND VARIATIONS, वंशागति क्या है, आनुवंशिकता क्या है। तो सबसे पहले थोड़ा सा एक नज़र डालते हैं वंशागति किसे कहते हैं। आपने देखा होगा कि जो पेरेंट्स के करेक्टर होते हैं, जो पेरेंट्स के करेक्टर होते हैं वो जनरेशन के अंदर पहुंचते हैं। जो करेक्टर पेरेंट्स के जनरेशन के अंदर पहुंचते हैं उसे क्या कहते हैं? उसे वंशागति कहते हैं। और जब वो लगातार कंटिन्यू एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में, दूसरी से नेक्स्ट जनरेशन में, नेक्स्ट से नेक्स्ट जनरेशन में, इस तरीके से जो ट्रेट्स पेरेंट्स के कंटिन्यू चलते रहते हैं उसे क्या बोलते हैं? उसे आनुवंशिकता कहते हैं। ओके, तो आनुवंशिकता शब्द का प्रयोग किसने किया था? आनुवंशिकता शब्द का प्रयोग किसने किया था? बेटसन ने किया था। किसने किया था? बेटसन ने। एक साइंटिस्ट थे बेटसन। बेटसन ने 1905 में आनुवंशिकता शब्द का प्रयोग किया था। लेकिन आपने सुना होगा फादर ऑफ जेनेटिक्स किसे कहा जाता है? ग्रेगर जॉन MENDEL के लिए कहा जाता है। इससे पहले भी एक थोड़ी सी बात समझना है आपके लिए, वेरिएशंस। यहाँ पर वेरिएशन की भी आवश्यकता होगी। तो वेरिएशंस क्या होते हैं ये भी जान लीजिए। वेरिएशन किसे कहते हैं? आनुवंशिकता है, वंशागति है, वेरिएशंस हैं जिसे विभिन्नता कहते हैं, इनका एक गहरा रिलेशन है। क्या? तो पहले तो वेरिएशन जानिए क्या है, विभिन्नता किसे कहते हैं। आपने देखा होगा एक ही पेरेंट्स की सारी जनरेशन सेम नहीं होती है, एक जैसी नहीं होती है, उनमें कुछ न कुछ डिफरेंस अवश्य होता है। जिस डिफरेंस के माध्यम से हम जनरेशन को पहचान लेते हैं वही डिफरेंस, वही अंतर वेरिएशन कहलाता है, भिन्नता कहलाता है, विभिन्नता कहलाता है।
जैसे एग्जाम्पल के तौर पर प्रत्येक जनरेशन अपने पेरेंट्स के लिए, चाहे वो कितनी भी भीड़ में खड़े हों, अपने पेरेंट्स के लिए पहचान लेते हैं। क्यों पहचान लेते हैं? सभी के अंदर ऑर्गन्स तो एक जैसे ही होते हैं, फेस सभी में होता है, आईज भी होती हैं, नोज भी होती है, टीथ भी होते हैं, ईयर भी होते हैं, सारे ऑर्गन्स होते हैं, लेकिन फिर भी हम उन्हें पहचान लेते हैं अपने गार्जियंस के लिए। ऐसा क्यों है? नेचुरल के माध्यम से हर एक एनिमल्स के अंदर कुछ न कुछ अंतर अवश्य होता है, वही अंतर वेरिएशन कहलाता है, जिसके आधार पर जनरेशन को या अपने पेरेंट्स को आइडेंटिफाई कर लेते हैं, पहचान लेते हैं। ये विभिन्नता किसी तरीके से हो सकती है, जैसे कलर में हो सकती है, बॉडी स्ट्रक्चर में भी हो सकती है, कलर में हो सकती है, रंग में भी हो सकती है, बॉडी स्ट्रक्चर में, शारीरिक संरचना में भी परिवर्तन हो सकता है। जैसे कुछ छोटे होते हैं, कुछ बड़े होते हैं, किसी के ऑर्गन्स ज़्यादा डेवलप होते हैं, किसी के ऑर्गन्स वेल डेवलप्ड नहीं होते। तो इस तरीके से तमाम प्रकार की ऐसे वेरिएशंस दिखाई देते हैं एनिमल्स के अंदर, जनरेशन के अंदर, जिससे एक दूसरे में अंतर अवश्य आ जाता है। उसी अंतर के आधार पर हम जनरेशन को आइडेंटिफाई कर लेते हैं, पहचान लेते हैं, उसे वेरिएशन कहते हैं, विभिन्नता कहते हैं। ओके, तो आपने समझ लिया है कि वेरिएशंस क्या होते हैं और ये वंशागति क्या है, आनुवंशिकता क्या है, इसके बारे में आपने जान लिया है। तो अब आइए बात करते हैं थोड़ी सी आनुवंशिकता। आनुवंशिकता की सबसे ज्यादा स्टडी किसने की थी? ग्रेगर जॉन MENDEL ने। लेकिन आनुवंशिकता शब्द का प्रयोग तो बर्टसन ने 1905 में कर दिया था, लेकिन ग्रेगर जॉन MENDEL के लिए क्या बोला जाता है? फादर ऑफ जेनेटिक्स कहा जाता है, आनुवंशिकी के पितामह कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? तो थोड़ा सा विचार करते हैं ग्रेगर जॉन MENDEL पर। तो जो ग्रेगर जॉन MENDEL थे ये कहाँ के थे? ये यूरोप में एक कंट्री है जिसे ऑस्ट्रिया कहते हैं। नोट करना चाहते हैं तो नोट भी कर सकते हैं। ऑस्ट्रिया में एक शहर है जिसे ब्रून के नाम से जाना जाता है। इस ब्रून शहर में 1822 में इनका जन्म हुआ था। MENDEL का जन्म यूरोप में ऑस्ट्रिया कंट्री में ब्रून शहर के अंदर 1822 में इनका जन्म हुआ था। ये एक मठ के पादरी थे, या कह सकते हैं एक चर्च के पादरी थे।
जब ये चर्च में, चर्च का अवकाश होने के बाद मटर के पौधे पर ये एक्सपेरिमेंट करते थे। इन्होंने कौन सा पौधा लिया था एक्सपेरिमेंट के लिए? पाइसम सैटाइवम। क्या लिया था? पाइसम सैटाइवम लिया था। पाइसम सैटाइवम मटर के पौधे पर इन्होंने अपना एक्सपेरिमेंट किया था और कितने वर्षों तक किया था? एट ईयर तक किया था। आठ वर्षों तक लगातार ये मटर के पौधे पर स्टडी करते रहे, अध्ययन करते रहे। इसके बाद में 1865 में, कब? 1865 में इन्होंने आनुवंशिकता के नियमों के लिए प्रस्तुत कर दिया, जिसे मेंडलवाद के नाम से जाना जाता है, पहचाना जाता है। तो कितना संघर्ष किया था इन्होंने। मटर के पौधे पर अपने गार्डन में एक्सपेरिमेंट इन्होंने आठ वर्षों तक लगातार किया था और इसके बाद में इन्होंने आनुवंशिकता के नियम दिए थे। इसी नियम के आधार पर इन्हें फादर ऑफ जेनेटिक्स कहा जाता है, आनुवंशिकी के पितामह कहा जाता है। लेकिन, लेकिन इनके नियमों पर किसी का ध्यान लगभग 34 से 35 वर्षों के बीच बिल्कुल नहीं गया, या कह सकते 35 ईयर तक या 34 वर्षों तक इनके नियमों पर किसी का कोई ध्यान नहीं गया। लेकिन इनकी डेथ हो जाने के बाद लगभग 34-35 वर्षों के बाद में तीन ऐसे साइंटिस्ट आ गए जिन्होंने इनके नियमों पर ध्यान दिया। वो साइंटिस्ट कौन से थे? नीट वाले स्टूडेंट्स नोट कर लीजिए, वो साइंटिस्ट कौन से थे जिन्होंने, जिन्होंने आनुवंशिकता के नियमों का उल्लेख किया था, जो MENDEL ने प्रस्तुत किए थे। वो कौन-कौन से साइंटिस्ट थे? कौन-कौन से साइंटिस्ट थे? नंबर वन, पहले साइंटिस्ट हॉलैंड के। हॉलैंड के साइंटिस्ट कौन थे? किसी स्टूडेंट्स को मालूम हो तो बताइए। हुंग्रो डिब्रीज, हुंग्रो डिब्रीज। दूसरे साइंटिस्ट कहाँ के थे? ऑस्ट्रिया के। तीसरे साइंटिस्ट कहाँ, कहाँ के थे? जर्मनी के। जर्मनी के कौन थे? Karl Correns, Karl Correns. और ऑस्ट्रिया के कौन थे बताइए? सेरमाक, सेरमाक। इन तीनों साइंटिस्टों ने MENDEL के नियमों का उल्लेख किया, इस पर एक्सपेरिमेंट किया, इस पर विशेष स्टडी की। इसके बाद में उन्होंने समाज के सामने, दुनिया के सामने MENDEL के नियमों को प्रस्तुत कर दिया, जिसे आज हम लोग मेंडलिज्म के नाम से पढ़ते हैं, मेंडलवाद के नाम से पढ़ते हैं। इसी वजह से MENDEL के लिए क्या कहा जाता है? फादर ऑफ जेनेटिक्स कहा जाता है, आनुवंशिकी के पितामह कहा जाता है।
अब आनुवंशिकी का अध्ययन किसके अंतर्गत किया जाता है, ये भी स्टूडेंट्स ध्यान दीजिए। तो आनुवंशिकी का अध्ययन किसके अंतर्गत किया जाता है, किसे कहते हैं आनुवंशिकी? विज्ञान की वह शाखा या बायोलॉजी की वह शाखा, जीव विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत आनुवंशिक समानताओं एवं विभिन्नताओं का अध्ययन किया जाता है, उसे आनुवंशिक विज्ञान कहते हैं। क्या कहा जाता है, इसकी परिभाषा क्या है? बायोलॉजी की वह शाखा जिसके अंतर्गत आनुवंशिकी की समानताओं एवं विभिन्नताओं का अध्ययन किया जाता है, उसे आनुवंशिकी विज्ञान कहते हैं। ओके, चलो अब आपको ये तीनों साइंटिस्ट पता चल गए हैं। इसके बाद में बात करते हैं, MENDEL ने मटर के पौधे का सिलेक्शन किया था, मटर के पौधे का चयन किया था। मटर के पौधे का चयन क्यों किया था? और भी तो प्लांट्स हो सकते थे, कई विभिन्नताएं देखी थी उन्होंने। मटर के पौधे के अंदर सात लक्षणों के लिए देखा था, और वो सात लक्षण कौन से हैं? नीट वाले स्टूडेंट्स ध्यान दीजिए, वो सात करेक्टर कौन से थे, सात लक्षण कौन कौन से थे? नंबर वन, उन्होंने लक्षण कहां से लिया था? स्टेम से, तने से लिया था। तना छोटा है या फिर बड़ा है, लंबा है या फिर बौना है। ओके, दूसरा कहां से लिया था? फ्लावर से। फ्लावर की स्थिति क्या है, इसमें दो लक्षण लिए थे, एक तो इसकी पोजीशन, इसकी पोजीशन कैसी है, इसकी स्थिति कैसी है, दूसरा इसका कलर, इसके आधार पर लिया था। तीसरा पॉड से लिया था, फलियों से लिया था, इसका शेप कैसा है और इसका कलर कैसा है। फोर नंबर सीड, सीड में भी एक तो कलर लिया था और इसका शेप लिया था। कितने लक्षण हो गए? एक तो लक्षण यहां से लिया, one two three four five six and seven. इन सात लक्षणों के लिए उन्होंने मटर के पौधे पर देखा था। इन्हीं लक्षणों के आधार पर उन्होंने मटर के पौधे का सिलेक्शन कर लिया था, उसका चयन कर लिया था। इसके अतिरिक्त भी और कुछ देखा था। क्या देखा था? कि मटर के पौधे की जो एज होती है वो लमसम कितनी होती है? तीन से चार माह में वो पौधा तैयार हो जाता है। हर एक एटमॉस्फेयर में वो पौधा आराम से एडप्टेड हो जाता है, अनुकूलित हो जाता है, उसे तैयार किया जा सकता है। हर एक वातावरण में ऐसे पौधे के लिए तैयार किया जा सकता है। एक वर्ष में कम से कम तीन या चार बार तक इस मटर के पौधे को तैयार किया जा सकता है। इसलिए भी मटर के पौधे का सिलेक्शन कर लिया। और उस मटर के पौधे में इस तरीके से उन्होंने सात विभिन्नताओं के लिए देखा था, इस ऐसे अंतर के लिए देखा था, ऐसे लक्षणों के लिए देखा था, जिसके आधार पर उन्होंने मटर के पौधे का सिलेक्शन कर लिया। और एक विशेषता थी, क्या?
वो विशेषता ये थी कि मटर का पौधा बाइसेक्सुअल होता है, द्विलिंगी होता है, और द्विलिंगी पौधे के अंदर दोनों प्रकार के गैमीट्स एक ही फ्लावर के अंदर बनते हैं, मेल गैमीट भी बनते हैं और फीमेल गैमीट भी बनते हैं। इसके आधार पर भी उन्होंने देखा कि बाइसेक्सुअल ये फ्लावर है, इसमें बाइसेक्सुअल फ्लावर है, इसमें स्वपरागण की क्रिया आसानी से हो जाएगी। इन सारे लक्षणों को देखते हुए उन्होंने मटर के पौधे का सिलेक्शन कर लिया था, चयन किया था। तो उसके आधार पर उन्होंने अपने नियम दिए हैं। तीन नियम दिए थे आनुवंशिकता के। वो कौन-कौन से नियम दिए थे तो ध्यान दीजिए, नोट करना चाहें ये नोट भी कर सकते हैं, जो स्टूडेंट्स से नोट करना चाहें नोट भी कर सकते हैं। कौन-कौन से नियम उन्होंने दिए थे MENDEL ने? पहला नियम उन्होंने क्या दिया था? Law of dominance, law of dominance. दूसरा law of segregation. तीसरा नियम दिया था law of independent and assortment, and assortment. ये नियम क्या दर्शाते हैं, ये नियम क्या बताते हैं? law of dominance प्रभाविता का नियम, law of segregation पृथक्करण का नियम, law of independent and assortment स्वतंत्र अपव्यूहन का नियम। तो MENDEL ने आनुवंशिकता के तीन नियम दिए थे। ये तीनों नियम MENDEL के monohybrid cross and dihybrid cross से ये मिलते हैं। तो MENDEL ने पहला अपना क्रॉस किसके ऊपर कराया था? MENDEL ने पहला क्रॉस मटर के पौधे पर कराया था। तो नोट करना चाहे आप नोट भी कर सकते हैं। तो MENDEL ने एक संकर क्रॉस दिया था जिसे monohybrid cross कहते हैं। क्या कहा जाता है? Monohybrid, monohybrid cross, एक संकर क्रॉस। इसे क्या बोला जाता है? एक संकर क्रॉस इसे कहा जाता है। एक संकर क्रॉस में MENDEL ने क्या लिया था? MENDEL ने मटर के पौधे पर यह एक्सपेरिमेंट किया था और इसमें इन्होंने दो तुलनात्मक लक्षणों के लिए लिया था। दो तुलनात्मक लक्षण लिए थे जिनमें एक पौधा लंबा था तो दूसरा पौधा बौना था। ओके, एक पौधा कैसा था? लंबा था और एक पौधा बौना था। तो लंबे पौधे के लिए उन्होंने एक सिंबल लिया था। क्या सिंबल लिया था? कैपिटल टी लिया था। ओके, और जो बौने पौधे थे उसके लिए उन्होंने कौन सा सिंबल लिया था? स्मॉल टी का प्रयोग किया था। ओके, तो इन पौधों के बीच में pure tall and pure dwarf पौधों के बीच में जब उन्होंने क्रॉस कराया तो उसकी एफ वन जनरेशन किस तरीके से आती है, देखिए इधर, तो ध्यान दीजिए। कैपिटल टी कैपिटल टी, ये प्लांट्स कैसा है, प्योर टेल है, okay. Small T small T, ये प्लांट्स कैसा है, प्योर डॉर्फ है। ये शुद्ध बौना है, ये शुद्ध लंबा पौधा है। अब इन दोनों पौधों के क्रोमोसोम्स के लिए अलग कर लिया गया, या एलील्स कह सकते हैं, इनके लिए सेपरेट कर लिया गया, अलग-अलग कर लिया गया। स्मॉल टी स्मॉल टी इधर आ गया। अब इसका क्रॉस एक बार इससे होगा और एक बार इससे होगा, ओके। फिर इसी तरीके से इसका क्रॉस एक बार इससे होगा, फिर एक बार इससे होगा। इसका क्रॉस इससे कराते हैं तो क्या आता है, कैपिटल टी और ये स्मॉल टी आ गई है, ओके। अब इसका क्रॉस किससे कराते हैं, इससे कराते हैं, क्या आता है, कैपिटल टी और ये स्मॉल टी, ओके। अब इसका क्रॉस किससे कराते हैं, इससे कराते हैं, कैपिटल टी और स्मॉल टी आ गई। इसका क्रॉस अब इससे होगा तो क्या आएगा, कैपिटल टी और ये स्मॉल टी आ गई, ठीक है। तो इस तरीके से जब इन एलील्स के बीच में क्रॉस कराया जाता है या गैमेट्स के बीच में क्रॉस कराया जाता है, इनमें एक पौधा कैसा है, मेल है, दूसरा कैसा है, फीमेल है, और दोनों पौधे कैसे हैं, ये होमोजाइगस हैं, ओके। क्रोमोसोम्स सेम हैं। होमोजाइगस किसे कहा जाता है, जो समयुग्मी होते हैं, जहां पर क्रोमोसोम्स एक जैसे होते हैं। जैसे यहां पर कैपिटल टी है और यहां पर स्मॉल टी है, तो ये दोनों पौधे कैसे हैं, समयुग्मी हैं, होमोजाइगस हैं। जब होमोजाइगस और मेल एंड फीमेल पौधों के बीच में क्रॉस कराया जाता है तो उसकी एफ वन जो जनरेशन आती है, ये कौन सी जनरेशन आ गई है, एफ वन जनरेशन आ गई है। ये प्रथम पीढ़ी आ गई। आल जनरेशन कैसी आ गई, टेल हाइब्रिड आ गई है, टेल हाइब्रिड आ गई, यानी संकर लंबे आ गए। ये सारे पौधे कैसे आ गए हैं, संकर लंबे पौधे, ये सारे पौधे आ गए हैं। संकर लंबे पौधे किसे कहते हैं, अब ध्यान दीजिए यहां पर law of dominance. MENDEL ने क्या दर्शाया था इस नियम में, प्रभाविता का नियम किसे कहते हैं। तो यहां पर जो कैपिटल टी है और यहां पर जो स्मॉल टी है, ये किसका सिंबल है, प्योर डॉर्फ का, शुद्ध बौने। तो जब इन एलील्स को अलग करने के बाद में इनके जब एलील्स भाग लेते हैं, या कह सकते हैं जब इनकी जीन की संरचना भाग लेती है, तो कैपिटल टी का प्रभाव प्रत्येक स्मॉल टी के ऊपर पड़ चुका है, इसलिए स्मॉल टी के लक्षण यहां पर प्रदर्शित नहीं होते हैं। किसके लक्षण यहां पर हावी हो जाते हैं, कैपिटल टी के लक्षण यहां पर हावी हो जाते हैं। इसी वजह से ये जनरेशन कैसी आती है, टेल हाइब्रिड आती है, लंबी आती है।
इसी वजह से इसे क्या कहा जाता है? प्रभाविता का नियम भी कहते हैं, law of dominance भी कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि कैपिटल टी का प्रभाव स्मॉल टी के ऊपर पड़ चुका है यहां पर इस जनरेशन के अंदर, तो स्मॉल टी के लक्षण यहां पर दब गए हैं, स्मॉल टी के लक्षण यहां पर हावी नहीं हो पाते हैं। हावी किसके लक्षण हो जाते हैं? कैपिटल टी के हावी लक्षण हो जाते हैं। इसी वजह से ये आल जनरेशन कैसी आती है? टेल हाइब्रिड आती है। इसी वजह से इसे प्रभाविता का नियम भी कहा जाता है। यानी ये प्रभावी हो जाते हैं कैपिटल टी इनके ऊपर, इनके लक्षण दब जाते हैं, इसीलिए इसे प्रभाविता का नियम भी कहा जाता है। तो ध्यान दीजिए, उन्होंने ये तो एफ वन जनरेशन आ गई, प्रथम पीढ़ी आ गई, उन्होंने दूसरी पीढ़ी के लिए भी इसका क्रॉस करा दिया था। तो दूसरी पीढ़ी के लिए किस तरीके से उन्होंने क्रॉस करा दिया था, तो ध्यान दीजिए, एफ टू जनरेशन के लिए, यानी ये सारे पौधे कैसे हैं? सेम हैं, एक जैसे हैं। इनमें से कोई से दो पौधे ले सकते हैं, इनमें से कोई से दो पौधे ले सकते हैं, क्योंकि जो सारे पौधे हैं वो कैसे हैं? सेम हैं, एक जैसे हैं। चलिए क्रॉस कराते हैं, capital T small T, capital T small T. लेकिन इनमें भी ये पौधे कैसे हैं? हेट्रोजाइगस हैं, लेकिन एक इनमें मेल होगा, दूसरा इसमें फीमेल होगा। ओके, इसी तरीके से ये सेपरेट कर लिए जाते हैं यहाँ पर capital T small T, capital T और स्मॉल टी। ओके, अब इसका क्रॉस एक बार इससे कराना है, फिर एक बार इससे कराना है। ओके, इसका क्रॉस एक बार इससे करा दिया तो क्या आएगा? कैपिटल वर्ड पहले राइट करते हैं, कैपिटल टी और स्मॉल टी। ओके, इसका क्रॉस इससे करा दिया तो क्या आया? स्मॉल टी और स्मॉल टी, दोनों जगह स्मॉल टी आ गई। अब इसी तरीके से इसका क्रॉस इससे करा देते हैं तो क्या आता है? कैपिटल टी और इधर भी कैपिटल टी। ओके, इसका क्रॉस इससे करा देते हैं, क्या आता है? कैपिटल टी और ये स्मॉल टी आ गई है। ओके, अब ये कौन सी जनरेशन आ गई? एफ टू जनरेशन आ गई है, द्वितीय पीढ़ी इसकी आ गई है। अब द्वितीय पीढ़ी में देखते हैं तो क्या आता है। सेकेंड नियम आप देखिएगा, law of segregation, पृथक्करण का नियम। इसे पृथक्करण का नियम भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? पृथक मीन्स क्या होता है? अलग, भिन्न हो जाना, अलग हो जाना। यहां पर जब दो प्लांट्स के बीच में क्रॉस कराया गया है तो इसकी जो जनरेशन आती है वो सारी जनरेशन, सारी जनरेशन एक जैसी नहीं होती है। सारी जनरेशन इसमें एक जैसी नहीं है, ना तो इसके समान है, सारी जनरेशन एक जैसी नहीं है। अर्थात ये जनरेशन कैसी हो जाती है? पृथक हो जाती है, अपने पेरेंट्स से डिफरेंट हो जाती है, भिन्न हो जाती है, अलग हो जाती है। इसी वजह से इसे law of segregation भी कहते हैं, इसे पृथक्करण का नियम भी कहा जाता है। तो ये पृथक्करण का नियम भी पालन करता है। तो ये अगर इसका रेशियो देखते हैं, रेशियो भी इसका दो तरीके से आता है। एक तो जीनोटाइप क्या है, जीनोटाइप, दूसरा फीनोटाइप।
जीनोटाइप क्या है और फिनोटाइप क्या है, नोट भी कर सकते हैं इसे। जीनोटाइप में क्या देखा जाता है, इसकी एक्चुअल स्थिति क्या है, यानी इसमें एक्चुअल स्थिति क्या है, वास्तविकता इसके अंदर क्या है, जीन संरचना की वास्तविकता क्या है इसके अंदर। जीन संरचना में एक प्लांट्स कैसा है, प्योर टेल है, तो यहाँ पर वन आ जाएगा, एक है टेल। और दो पौधे कैसे हैं यहाँ पर, टेल हाइब्रिड हैं, संकर लंबे हैं, रेशियो टू आ गया। और एक पौधा ये कैसा है, प्योर डॉर्फ है, शुद्ध बौना है, तो रेशियो वन आ गया। ये तो इसका जीनोटाइप रेशियो आ गया है। ओके, अगर हम इसका फिनोटाइप निकालते हैं, फिनोटाइप का मीन्स ये होता है हम उसे दृश्य रूप से देखते हैं ये प्लांट्स कैसा है, कि ये प्लांट्स लंबा है या फिर बौना है, कैसा है। तो यहाँ पर हमें देखना है कि ये, ये पौधा कैसा है, टेल है, प्योर टेल है, और ये कैसा है, हाइब्रिड टेल है, ये हाइब्रिड टेल है ये, और ये पौधा कैसा है, डॉर्फ है। तो यहाँ पर टेल बर्ड यहाँ पर भी लगा हुआ है, टेल बर्ड यहाँ पर भी लगा हुआ है, दोनों जगह टेल बर्ड लगा हुआ है, अर्थात देखने में ये तीनों पौधे लंबे दिखाई देंगे। ओके, देखने में ये तीनों पौधे कैसे दिखाई देंगे, लंबे दिखाई देंगे। और ये पौधा कैसा दिखाई देगा, डॉर्फ दिखाई देगा, बौना दिखाई देगा। तो इसका फिनोटाइप क्या आ जाएगा, दो पौधे ये हो गए, एक पौधा ये हो गया, तो क्या आ जाएगा, थ्री रेशियो वन। ओके, ये इसका रेशियो आता है। इसे ही क्या कहा जाता है, MENDEL का एक संकर क्रॉस कहा जाता है, MENDEL का एक संकर नियम कहा जाता है इसे। तो ये नियम law of dominance का पालन करता है एफ वन जनरेशन तक, और जो एफ टू जनरेशन निकलती है वो किसका पालन करती है, law of segregation का भी पालन करती है। ओके, तो इस तरीके से MENDEL का एक संकर क्रॉस कंप्लीट होता है। अब इसका हम dihybrid cross निकालते हैं, द्विसंकर क्रॉस, वो भी देख लीजिएगा। द्विसंकर क्रॉस किस तरीके से MENDEL ने दर्शाया था, क्या बताया था dihybrid cross में। MENDEL ने यहां पर dihybrid cross के अंदर क्या दर्शाया था, दो प्रकार के पौधे लिए थे, जिनमें ये भी एक्सपेरिमेंट किसके ऊपर था, मटर के पौधे के ऊपर किया गया था, जिसमें कंडीशन क्या थी, जिनमें एक पौधा उन्होंने कौन सा लिया था, यहां पर डाल दीजिए नंबर दूसरा, dihybrid cross, द्विसंकर क्रॉस, द्विसंकर क्रॉस। चलिए ध्यान दीजिए, MENDEL ने दो कारक लिए थे, जिनमें एक कारक कैसा था, राउंड येलो, उसके लिए उन्होंने राउंड के लिए कैपिटल आर यूज किया था और येलो के लिए कैपिटल वाई यूज किया था। राउंड येलो, इसे क्या बोला जाता है, गोल पीले। ये पौधे कैसे हैं, राउंड येलो का मीन्स क्या हुआ है, गोल पीले, राउंड येलो।
राउंड के लिए कैपिटल आर यूज किया है, येलो के लिए कैपिटल वाई यूज किया है। ओके, इसी तरीके से दूसरा पौधा उन्होंने कौन सा लिया था? रिंकल्ड ग्रीन लिया था, झुर्रीदार हरा लिया था। कौन सा? रिंकल्ड ग्रीन। उसके लिए उन्होंने स्मॉल आर यूज किया था रिंकल्ड के लिए, और ग्रीन के लिए स्मॉल वाई यूज किया था। ओके, ये कैसा है? ये रिंकल्ड ग्रीन हो गया है, झुर्रीदार हरा। इन दोनों पौधों के बीच में जब उन्होंने क्रॉस कराया तो इसकी एफ वन जो जनरेशन आती है वो कैसी आती है? इसकी एफ वन जनरेशन, प्रथम पीढ़ी इसकी जो आती है वो कैसी आती है? आर और क्या आ जाएगा? Small R capital Y small Y. यानी जो जनरेशन आती है वो कैसी आती है? अगर इसका हम क्रॉस करा दें इस तरीके से, आपके समझ में नहीं आ रहा तो मैं आगे भी तरीका एक बताता हूं आपके लिए। तो ये जनरेशन एफ वन जनरेशन जो आती है वो कैसी आती है? ये जनरेशन, ये जनरेशन आती है राउंड येलो आती है, राउंड येलो आती है। ओके, अगर हम इसके एलील्स निकालना चाहें, एलील कैसे निकालते हैं, तो इसके आधार पर हम एलील निकाल सकते हैं, इसलिए मैंने आपके लिए दर्शाया है। राउंड किसका? आर यहां पर हावी हो चुकी है। आर किसका सिंबल है? राउंड के लिए कैपिटल वाई स्मॉल वाई के ऊपर हावी हो चुकी है। तो यहां पर कैपिटल वाई किसके लिए दर्शाया गया है? येलो के लिए दर्शाया गया। तो ये पौधा कैसे, ये जनरेशन कैसी आती है? F one generation round yellow आती है। अब इसके गैमीट्स निकालने के लिए क्या किया जाता है, इन्हीं का अब हम क्रॉस करा लेते हैं। कैपिटल आर स्मॉल आर एक तरफ राइट कर लेते हैं, कैपिटल वाई और स्मॉल वाई। ओके, इसके एलील्स के लिए अलग अलग कर लिया, capital R small R capital Y और स्मॉल वाई। इसका क्रॉस एक बार इससे करा दिया तो क्या आएगा? तो ध्यान दीजिए यहां पर क्या आ रहा है, small R capital Y. Okay, इसका क्रॉस इससे करा दिया, एक संकर क्रॉस की तरह ही क्रॉस इसका भी कराना है। तो स्मॉल आर और स्मॉल वाई ये वाली आ गई है, इसका क्रॉस इससे करा दिया तो क्या आ रहा है, कैपिटल आर और कैपिटल वाई आ गई है। इसका क्रॉस इससे करा दिया तो क्या आया है, कैपिटल आर और स्मॉल वाई आ गई है। ओके, तो इस तरीके से इसका क्रॉस करा दिया, ये इसके गैमीट्स आ गए हैं। मान लीजिए ये मेल गैमीट हैं, ऐसे ही फीमेल गैमीट होते हैं। जब इसका एफ टू जनरेशन के लिए क्रॉस कराते हैं तो क्या आता है, तो ध्यान दीजिएगा। इस तरीके से एक चौकोर बोर्ड बना लेते हैं। चौकोर बोर्ड इस तरीके से बना लिया गया है अब। ओके, तो ये जो गैमीट हैं इधर राइट करेंगे, किस तरीके से राइट करेंगे तो ध्यान दीजिए किस तरीके से ये राइट करते हैं गैमीट्स के लिए। तो कैपिटल आर कैपिटल वाई है, पहले यहाँ पर कैपिटल आर और कैपिटल वाई लगा दिया गया, फिर क्या है कैपिटल आर और स्मॉल वाई है, फिर इसके बाद में स्मॉल आर कैपिटल वाई है, फिर क्या है स्मॉल आर और स्मॉल वाई है। इधर भी इसी तरीके के एलील्स लगा लेते हैं, capital R capital Y, capital R small Y, small R capital Y. ये वर्ड यहाँ पे लगाना है इसको सीरीज के लिए, थोड़ा ऊपर खिसका दीजिएगा, capital R capital Y, okay, capital R small Y, small R capital Y, ये वाला आ गया, और ये वाला स्मॉल आर स्मॉल वाई। एक तरफ मेल गैमीट होंगे ये, मान लीजिए ये मेल गैमीट हैं, मेल गैमीट हैं ये, और इधर फीमेल गैमीट होंगे, फीमेल गैमीट, ओके। अब इसका हम क्रॉस कराते हैं, इसका क्रॉस इससे कराते हैं तो क्या होगा, आर आर यहाँ पर इकट्ठी हो जाएंगी दोनों, बाई बाई यहाँ पर इकट्ठी हो जाएंगी, ओके। अब इसका क्रॉस इस कॉलम में इसके साथ कराते हैं तो क्या आएगा, आर आर इकट्ठी हो जाएंगी ये वाली दोनों, और कैपिटल वाई और ये स्मॉल वाई आ गई। इसका क्रॉस इससे कराते हैं तो कैपिटल आर ये वाली आ गई और स्मॉल आर ये वाली आ गई, कैपिटल वाई कैपिटल वाई दोनों जगह है तो लगा दिया गया। अब इसी तरीके से इसका क्रॉस इससे कराते हैं तो क्या आएगा, कैपिटल आर स्मॉल आर, इधर कैपिटल वाई और इधर स्मॉल वाई दी हुई है। इसी तरीके से इसका क्रॉस इससे करा दिया है तो दोनों जगह कैपिटल आर है तो पहले कैपिटल आर लिखते हैं, फिर कैपिटल वर्ड पहले लिखा जाता है, कैपिटल वाई है स्मॉल वाई है लगा दिया गया, इसके बीच में इससे क्रॉस कराया, capital R capital R small Y और स्मॉल वाई, इसका क्रॉस इससे करा दिया। इसी तरीके से capital R small R capital Y है और ये स्मॉल वाई है, इसका क्रॉस इससे कराया, capital R small R small Y और स्मॉल वाई आ गई है, ओके। इसी तरीके से इसे भी भरना है, कैपिटल आर स्मॉल आर दोनों जगह कैपिटल वाई है लगा दिया। इसी तरीके से इसे भी भरना है, capital Y small Y small R small R capital Y capital Y. इसी तरीके से इधर भी small R small R capital Y और स्मॉल वाई। इसी तरीके से इधर भी लगा दिया, capital R capital Y, sorry capital R small R, ये वाली स्मॉल आर आ जाएगी, कैपिटल वाई और स्मॉल वाई, इसका क्रॉस इससे करा दिया, capital R small R small Y और स्मॉल वाई, इसका क्रॉस इससे कराया इस कॉलम के लिए तो small R small R capital Y और स्मॉल वाई, इसका क्रॉस इससे करा दिया, दोनों जगह स्मॉल आर आया है और स्मॉल वाई है, ओके। अब इसका नामकरण करते हैं, किसके आधार पर इसका नामकरण किया जाता है, तो ध्यान दीजिए यहाँ पर नामकरण कैसे होता है।
इसकी एक मेथड और भी है, आपके लिए नेक्स्ट वीडियो में दर्शा देंगे। इस तरीके से एलील्स के लिए हम निकाल सकते हैं गैमीट्स के लिए। तो ये सिंपल तरीका था, इसलिए मैंने आपको बता दिया। तो इस तरीके से क्या करते हैं, ये नामकरण कैसे होता है, कैपिटल आर किसके लिए प्रतीक लिया गया है, राउंड के लिए। ओके, स्मॉल are किसके लिए लिया गया है, रिंकल्ड के लिए, झुर्रीदार के लिए। कैपिटल वाई येलो के लिए और स्मॉल वाई ग्रीन के लिए यूज किया गया है। अब नामकरण इसका कैसे होता है उसको ध्यान देना है, इसे आप नोट कर लें, इसी के आधार पर नाम लिखा जाता है, राइट किया जाता है। प्रथम वर्ड, प्रथम वर्ड एवं तृतीय वर्ड, तीसरे वर्ड पर नामकरण किया जाता है, नामकरण होता है, इसका नॉमेनक्लेचर किया जाता है, नामकरण होता है। इसे नोट कर लें। अब ध्यान दीजिएगा, प्रथम वर्ड इसका क्या है, कैपिटल आर है, तो कैपिटल आर किसका सिंबल है, राउंड का, तो इसे राउंड कर लिया गया। ओके, अब तीसरा वर्ड बता रहा है, तीसरा, एक दो, तीसरा क्या है, कैपिटल वाई। कैपिटल वाई किसका प्रतीक है, येलो का है, तो ये क्या हो जाएगा, राउंड येलो। ये कैसा हो गया, राउंड येलो। इसी तरीके से पहला वर्ड क्या है, राउंड, कैपिटल आर लगा हुआ है, और तीसरा कैपिटल वाई लगी हुई है, तो इसके लिए येलो आ जाएगा, येलो आ गया। इसी तरीके से ये वाला भी राउंड और ये कैपिटल वाई लगी हुई है यहाँ पर तीसरा वर्ड, तो ये येलो आ जाएगा। यहाँ पर भी राउंड हो जाएगा और यहाँ पर भी ये तीसरा वर्ड कैपिटल वाई है तो येलो हो जाएगा। इसी तरीके से ये वाला भी राउंड, ओके, और कैपिटल वाई येलो के लिए दर्शाया गया है, ये भी राउंड, और ये स्मॉल वाई यहाँ पर तीसरा वर्ड लगा हुआ है तो उसके लिए क्या यूज किया गया है, ग्रीन, उसके लिए ग्रीन यूज किया गया है। यहाँ पर कैपिटल आर है तो राउंड हो गया। चलिए, कैपिटल वाई लगी हुई तो येलो के लिए ये है yellow, okay, capital R round के लिए लगा हुआ है, और यहाँ पर स्मॉल वाई लगी हुई उसके लिए ग्रीन यूज किया गया है। यहाँ पर भी क्या है, कैपिटल आर लगा हुआ है तो round, capital Y yellow, okay, round, ये येलो, इस तरीके से भर लेते हैं इन सबको। यहाँ पर पहला वर्ड क्या लगा हुआ है, स्मॉल are, इसके लिए रिंकल्ड यूज किया जाएगा, रिंकल्ड इसे यूज करते हैं। कैपिटल वाई लगी हुई तो क्या होगा, येलो, रिंकल्ड येलो वाला प्लांट्स हो जाएगा। और यहाँ पर भी स्मॉल are लगी हुई तो इसके लिए क्या आएगा, रिंकल्ड आ जाएगा, रिंकल्ड आ गया। कैपिटल वाई के लिए येलो, इसी तरीके से ये वाला राउंड, येलो, ओके, राउंड, यहाँ पर स्मॉल वाई लगी हुई उसके लिए ग्रीन आ जाएगा, राउंड ग्रीन। इसके लिए स्मॉल आर लगी हुई है, इसके लिए रिंकल्ड, इसके लिए रिंकल्ड होगा। अब कैपिटल वाई लगी हुई, इसके लिए क्या होगा, येलो होगा। ओके, यहाँ पर स्मॉल आर है, उसके लिए रिंकल्ड होगा, रिंकल्ड होगा। स्मॉल वाई है, इसके लिए ग्रीन होगा। तो यहाँ पर कितने पौधे देखने के लिए मिलते हैं, वन टू थ्री फोर, कितने हो गए, सिक्सटीन प्लांट्स मिलते हैं। टोटल प्लांट्स कितने होते हैं यहाँ पर, सिक्सटीन मिलते हैं, जिनमें से नाइन प्लांट्स कैसे होंगे, राउंड येलो होंगे, राउंड येलो। और थ्री प्लांट्स कैसे होंगे, रिंकल्ड येलो होंगे। One two three, three plants wrinkled yellow, wrinkled yellow होंगे। ओके, और थ्री प्लांट्स कैसे होंगे, राउंड ग्रीन होंगे, राउंड ग्रीन होंगे। ओके, और वन प्लांट्स कैसा होगा, रिंकल्ड ग्रीन होगा, रिंकल्ड ग्रीन होगा। तो इस तरीके से ये इसका जीनोटाइप निकल के आता है। अगर इसका रेशियो देखें तो क्या आएगा, nine ratio three ratio three ratio one, ये कहलाता है इसका रेशियो। तो MENDEL ने एक तीसरा नियम ये दिया था, इंडिपेंडेंट एंड असॉर्टमेंट, स्वतंत्र अभ्यूहन का नियम। स्वतंत्र अभ्यूहन के नियम में MENDEL ने क्या दर्शाया था, जब दो कारकों के बीच में दो या दो से अधिक लक्षण उनके बीच में होते हैं, ऐसे प्लांट्स के बीच में क्रॉस कराया जाता है तो उनकी आने वाली जो जनरेशन होती है वो एक दूसरे को प्रभावित नहीं करते हैं, एक दूसरे के लिए प्रभावी नहीं बनते हैं, एक दूसरे पर अपना प्रभाव नहीं दर्शाते हैं, अर्थात वो एक दूसरे से वो स्वतंत्र बने रहते हैं, अलग बने रहते हैं। इसीलिए इसे स्वतंत्र अभ्यूहन का नियम भी कहा जाता है। ये प्लांट्स एक दूसरे से स्वतंत्र बने रहते हैं, यानी जब दो, जब दो कारक जिनके अंदर, जिनके अंदर दो या दो से अधिक लक्षण होते हैं, करेक्टर होते हैं, और जब ऐसे पौधों के बीच में क्रॉस होता है तो उनके जो करेक्टर आते हैं वो एक दूसरे के लिए प्रभावी नहीं करते हैं, एक दूसरे के ऊपर प्रभाव नहीं दर्शाते हैं, अर्थात उनकी जनरेशन स्वतंत्र बनी रहती है। इसी वजह से उसे स्वतंत्र अभ्यूहन का नियम भी कहा जाता है। तो इसका ये क्या फिनोटाइप निकल के आता है, तो ये nine ratio three ratio three ratio one कहलाता है। ये MENDEL का द्विसंकर क्रॉस कहलाता है। तो इस तरीके से आप लोगों ने ये क्रॉस पढ़ लिए हैं। जो स्टूडेंट्स हमारा वीडियो देखते हैं वो इसे सब्सक्राइब भी कर लें, लाइक भी कर लें, शेयर भी कर लें। Thank you.